Hello everyone, you all are watching IASP Simplified और ये है हमारा डे 19th का शेड्यूल, ठीक है ना। और we are talking about schedule of twenty eighth of Jan, ठीक है ना। टाइम बचा है बहुत कम, लेकिन टाइम है सफिशियंट क्योंकि हम लोग ऑलरेडी कुछ सेगमेंट को करते आ रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा, आज आप लोगों की, हम लोगों की एडमिट कार्ड आई है ना, तो आप कमेंट सेक्शन में एटलीस्ट आप डिस्ट्रिक्ट तो मेंशन कर ही सकते हो, ठीक है। ठीक है, डिस्ट्रिक्ट मेंशन करके देखो कहीं किसी का मैच करे, कुछ किसी का कुछ हेल्प हो जाए, ठीक है ना। एक दूसरे का हेल्प तो करना ही चाहिए ना हमेशा, ठीक है। जैसे क्या होता था, टेंथ ट्वेल्थ का एग्जाम चलता था ना हमारे मेरे होम डिस्ट्रिक्ट में, तो मेरी मॉम जो थी ना वो काफ़ी अरेंज करती थी लोगों के लिए। जैसे कुछ वहाँ बच्चे आते जो दूर दूर से ग्रामीण क्षेत्र से आते थे, तो उन लोगों के लिए हम लोग कुछ ना कुछ रहने का या फिर खाने का इंतजाम करते थे। तो चलो हम लोग उतना नहीं कर सकते, एटलीस्ट कम से कम इन्फॉर्मेशन तो शेयर कर सकते हैं ना, है ना। हालांकि हमारे बिहार में बहुत लोग करते हैं ऐसे, कम कंपैशंस और इमोशंस तो काफ़ी है, इसमें कोई डाउट नहीं। मैं बाहर भी रहा हूँ बहुत सारे स्टेट में, मुझे ये फील हुआ कि बिहार काफ़ी ज़्यादा इन मामलों में बहुत अच्छा है, ठीक है। तो हर हमेशा निगेटिव पॉइंट्स नहीं देखना चाहिए, कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स हैं हमारे बिहार में और जो कि मोर देन सफिशियंट है बाहर सर्वाइव करने के लिए, ठीक है ना। चलिए, आज हमारा जो सेगमेंट चल रहा है वर्ल्ड ज्योग्राफी का, उसमें देखते हैं। उसमें हम लोगों मैंने डाला है आपको क्लाउड्स वाले सेगमेंट, उसके बाद विंड्स करेंगे, फिर वर्ल्ड क्लाइमेट को देखेंगे, देन सॉइल्स को देखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद ट्राइब्स इन द वर्ल्ड, याद रखिएगा tribes in the world, census में भी ये आता है, इंडिया सेंसस और बिहार सेंसस में भी हम लोगों ने ट्राइब्स के बारे में पढ़ा है, लेकिन स्पेशली कुछ ट्राइब्स होते हैं जिनके बारे में कुछ टिपिकल फैक्ट्स होते हैं ना, वो इन चैप्टर में है। और आपको मैंने ऑलरेडी मेंशन कर रखा है कि जब भी हम ज्योग्राफी की कोई पार्ट करेंगे ना, तो वो सिर्फ और सिर्फ सोर्स हमारा सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, घटना चक्र होगा, ठीक है ना। तो आप लोग सेंटर मेंशन कर दीजिएगा, उससे क्या होगा, कहीं किसी की कोई सेंटर कॉमन होगा तो आप लोग उसके कमेंट सेक्शन में हेल्प कर सकते हो, ठीक है। चलिए, और एक बात का तो हमेशा ध्यान रखिएगा, अभी भी आपके पास मोर देन सफिशियंट टाइम है कि अभी आप जीरो से स्टार्ट करके, मतलब एक बार सिलेबस आप कर रखे हो, री रिवीजन के लिए कंप्लीट टाइम है, हंड्रेड परसेंट टाइम है, ठीक है ना। तो मेन दिमाग का होता है मेंटल स्ट्रेंथ, कि हमें ये लगता है कि टाइम नहीं है तो हम लोग प्रिपरेशन को लूज करते चले जाते हैं, ठीक है ना। एपी सेंटर पर चिपके रहना है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं बायोलॉजी, जो जनरल साइंस का सेगमेंट चल रहा था, उसमें कौन कौन से टॉपिक को लेंगे। तो डिफिशियंसी वाले सेगमेंट को लेंगे, ठीक है ना, किस चीज़ की डिफिशियंसी से कौन सी डिजीज होती है। फिर non contagious and communicable disease जिसको कहते हैं, और भी बहुत सारे डिजीज का लास्ट सेगमेंट बच गया था, उसको आप लोग देख लीजिएगा, घटनाचक्र का जो लास्ट सेगमेंट बचा है। और एक बात याद रखिएगा, डिजीज वाले पोर्शंस को, डिफिशियंसी वाले पोर्शंस को बहुत अच्छे से करना है। डिफिशियंसी का एक सेगमेंट है ऑलरेडी ब्लॉक करके दे रखा है घटना चक्र में, वहां से उठाइएगा पूरा, विटामिन ए से, विटामिन के से, ए ई से, विटामिन सी से की कमी से क्या होता है, डिफिशियंसी को बहुत अच्छे से कीजिएगा। bpsc का सबसे फेवरेट टॉपिक है ये, ठीक है ना। उसके बाद रिप्रोडक्शन चैप्टर देखना है, ठीक है।
चलिए फिर हम लोग री रिवीजन सेगमेंट में चलते हैं, जो हम लोग कुछ रखते हैं जिसमें हम लोग क्या करते हैं, री रिवाइज करते हैं चीज़ों को, ठीक है ना। देखिए एक तरीके से सेकंड लेयर चल रहा है आप लोगों का, मतलब रिवीजन में सेकंड, आप लोगों ने जो पढ़ के आया था वो अलग है, ये अठारह दिन में री रिवीजन सेगमेंट चल रहा है, ठीक है ना। तो केमिस्ट्री वाले सेगमेंट में एलॉइज कर लीजिएगा, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स कर लीजिएगा, ठीक है ना। ये मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी करा रखा है, आपको मन होगा तो वहाँ जाके सुन लेना दो के स्पीड से, नहीं तो आप खुद से लगा लेना जहाँ आप जिस क्वेश्चन को आपने मार्क करके रखा होगा, ठीक है। सुन लोगे तो पंद्रह पंद्रह मिनट में हो जाएगा, और खुद से कर पाओ अगर एफिशिएंट हो तो कर लेना आराम से, ठीक है ना। There is no limit of anything, ठीक है ना। अब चलते हैं हम लोग फिजिक्स वाले सेगमेंट पे। फिजिक्स के भी मैंने रखी है काइनेमेटिक्स चैप्टर है एक, एंड उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी एंड कंडक्टिविटी। याद रखिए ये दोनों चैप्टर तो आप प्लीज़ मेरे चैप्टर से ही पढ़ना, क्योंकि मैं एक खुद एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ, ठीक है। और ये मैं काफ़ी अच्छे से पढ़ा दिया हूँ उसमें, ठीक है। जितना मुझे देना था फॉर जनरल साइंस के लिए वो मैं उतना डाल दिया हूँ, ठीक है ना। मैं गेट और इंजीनियरिंग सर्विस के लिए भी लेक्चर प्रोवाइड करता था पहले, ठीक है ना, बट अभी मैं उसको रोक दिया हूँ। अभी कंप्लीट मेरा फोकस स्टेट पीसीएस और यूपीएससी के लिए ही है, ठीक है ना। तो आप इसको जाकर के कंप्लीट देख लीजिएगा, इलेक्ट्रिसिटी एंड कंडक्टिविटी वाले पोर्शन को, ठीक है ना। और ये तो इलेक्ट्रिसिटी वाले को तो प्लीज़ देखिएगा, वहाँ जाकर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अगर आप, आप अनअवेयर हो चीज़ों से तो, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं हम लोग बिहार स्पेशल वाले सेगमेंट पे, ठीक है ना। वहाँ पे हम लोग बिहार बजट कर लेंगे आज, ठीक है ना। देखिए कोई सी भी मैगजीन उठाइए, एडिटोरिया की बुक मैंने डाल रखा है, आप उसको ही उठाओ, पूरी बिहार की एक बार ना क्रॉस वेरीफाई कर लेना। स्पीडी वाले, स्पीडी वाली भी बिहार स्पेशल की बुक मैंने डाल रखी है करंट अफेयर वाली, उससे भी कुछ क्रॉस वेरीफाई कर लेना, हो सकता है कहीं पे एरर एरर्स मिल जाए आपको, ठीक है ना। कुछ प्रिंटिंग एरर्स होते हैं, कुछ जल्दबाजी में इन लोगों का एरर होता है, ठीक है। तो एक बार आप क्रॉस चेक कर लेना, बिहार बजट से कर लेना, ठीक है। उसके बाद books and authors, dances and famous personalities जो भी बिहार से रिलेटेड है, किसी भी बुक में केबीसी क्राउन में मिल जाएगा, केबीसी नैनो में मिल जाएगा, क्राउन में मिल जाएगा, कहीं पे भी आपको मिल जाए तो बस सरसराहट की निगाह से देख लीजिएगा। बुक्स तो जरूर देखिएगा अच्छे से, ठीक है ना। और फेमस पर्सनालिटीज़ में जेपी, फिर आपको बहुत सारे हैं फेमस पर्सनालिटी, जुबैर हो गए, मोहम्मद जुबैर, फिर ऐसे बहुत सारे हैं, ठीक है ना। सच्चिदानंद सिन्हा जी हो गए, फिर श्री कृष्ण सिंह हो गए, ठीक है। तो देख लीजिएगा एक बार अच्छे से, इंटरेस्टिंग फिगर्स होंगे और पर्सनालिटीज़ के बारे में तो जानना हमारा वो है कर्तव्य है, ठीक है ना। अब चलिए करंट अफेयर्स की बात कर लेते हैं। करंट अफेयर्स में सेगमेंट में मैंने रखा है आज बिहार की करंट अफेयर को, जिसमें अवार्ड्स करेंगे हम लोग एंड स्कीम्स ऑफ बिहार करेंगे, ठीक है ना। Awards and schemes of Bihar को करेंगे, ठीक है। घटनाचक्र आप कोई भी सोर्स रख लो, या तो आप एडिटोरिया रख लो या स्पीडी रख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। उसके बाद नेशनल एंड इंटरनेशनल पे हम लोग चलते हैं। एनवायरनमेंट रिलेटेड करंट अफेयर करना है, जो कि मैंने ऑलरेडी स्पीडी की डाल रखी है, स्पीडी वाले प्लेलिस्ट पे आप जाकर चेक कर लीजिए, नहीं तो आप खुद से बुक उठाइए, कोई भी पढ़ जाइए, कोई इशू नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद साइंस एंड टेक की जो इस वो आती है उसको देख लेना है, साइंस एंड टेक से रिलेटेड जो करंट अफेयर होगा उसको देख लेना है। तो यही था। देखिए हम लोग लगभग अब आ गए हैं जिसको कहते हैं नेकिंग पोजीशन। नेकिंग पोजीशन क्या होता है कि किसी भी पॉइंट पे आप एंड पॉइंट पहुंच गए हो, मतलब ये ब्रेक करने वाला है, तो हम लोग अब सिलेबस के बाउंड्री और इल्यूजन को तोड़ने वाले हैं, ठीक है ना। उसके बाद एग्जाम के इल्यूजन को भी तोड़ देंगे, ठीक है ना। सो don't worry, हम लोग के पास टाइम काफ़ी है, सब कुछ ब्रेन का गेम होता है। आपको क्या लगता है एक सौ तेरह नंबर बहुत टफ है? कुछ नहीं है, bpsc के केस में तो आप उठा सकते हो, ठीक है ना।
आपको मैं बताता हूँ, मैं जब मैं तैयारी स्टार्ट किया था तो मैं एकदम ज़ीरो पॉइंट पे था, ठीक है ना। मैं पूरी इंजीनियरिंग की सेगमेंट को एक तरफ रख के फिर bpsc के सिलेबस, इवन मैं यूपीएससी लेवल की तैयारी किया, ठीक है ना। पहले मैंने स्पेक्ट्रम खत्म किया, फिर लक्ष्मीकांत खत्म किया, फिर उसके बाद रमेश सिंह खत्म किया, फिर मैंने मृणाल के लेक्चर्स देखे, फिर इसी तरीके से मैंने जियोग्राफी के लिए जेसी लियोंग का को पढ़ा। तो मैं खुद से किया, मैं मुझे किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ी। बट लेकिन हाँ, इतना था कि मैंने टाइम दिया प्रॉपर शेड्यूल के साथ, कंसिस्टेंसी मेरी हमेशा रही, मेरा प्लानिंग पार्ट हमेशा अच्छा रहता है, ठीक है ना। तो आप प्लानिंग पार्ट पे वर्क करो, ज़रूर अच्छा होगा, ठीक है ना। मैं ये बस इसलिए शेयर करता हूँ, मैं ये फेंकने की बात नहीं है, बस इसलिए शेयर करता हूँ कि यार देखो मैं एनोनमस हूँ, मैं मेरे बारे में कोई नहीं जानते, ठीक है ना। लेकिन मैं इतना तो बता सकता हूँ ना कि एक तरीका होता है, वेज होता है चीज़ों का, ठीक है, उसको करते हैं फिर हम लोग आगे निकलेंगे, ठीक है ना। तो मेरा कंपटीशन किसी से नहीं है, मेरा कंपटीशन सिर्फ मेरे से है, ठीक है ना। अगर हम अच्छा कर लेंगे अपने लाइफ में तो मेरा सही रहेगा। This is all about twenty eight Jan schedule day nineteen, और आप मेरे से जुड़े रहिए। इसी तरीके से 68th की भी लाएंगे, और जब भी कोई भी एग्जाम होगा उसको सेगमेंट फ्रेगमेंट वे में करके छोटे छोटे पार्ट में डिसइंटीग्रेट करेंगे और हम लोग उसको एज ए शेड्यूल प्रेजेंट करेंगे। और शेड्यूल के साथ मैं हर दिन के टॉपिक को कराऊंगा भी नेक्स्ट एग्जाम से, ठीक है ना। This is all about the segment. Thank you.